Hi friends, good evening. आज इस video में हम बात करने वाले हैं Import of goods की एंट्री Tally Prime में कैसे की जाती है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे इस video को। तो सबसे पहले हम जाते हैं परचेज वाउचर में, क्योंकि हम इंपोर्ट कर रहे हैं तो परचेज हमें वाउचर यहाँ पे बनाना है। Import of goods हम यहाँ दिखाने वाले हैं। तो साथ में हम Custom duty और इंटीग्रेटेड टैक्स कैसे लगता है हम वो भी देखने वाले हैं और क्या इसकी कैलकुलेशन रहेगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ वाउचर ओपन कर लिया है। वाउचर ओपन करके डेट हम ऑलरेडी सेट कर चुके हैं। यहाँ आपको वाउचर नंबर जो है यहाँ पे डालना है, तो मैंने यहाँ एक वाउचर नंबर जो है रैंडम बना के डाल दिया। फिर यहाँ पे पार्टी डिटेल शो करनी है, तो मैंने यहाँ पार्टी जो बना रखी है लियोन डिजाइन्स, तो ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ। मैं ऑल्टर करके आपको दिखा देती हूँ कि ये पार्टी हमने कैसे बनाई है। ये क्रेडिटर्स हैं, हम परचेज कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं, तो ये क्रेडिटर्स में रहेगा। Maintain balance bill by bill feature को एक्टिवेट करके चलना है। लियोन डिजाइन्स का यानी यहाँ आप कहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं, लियोन डिजाइन्स जो सप्लायर है वो कहाँ का है, तो वो आपने यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आप इस वाउच लेजर को जो है एक्सेप्ट करेंगे। रिसिपेंट डिटेल्स अगर अवेलेबल हैं तो आपको डालनी है। Then ये पार्टी डिटेल्स हैं, पार्टी डिटेल ऑलरेडी मैं फिल कर चुकी हूँ। ये आ गया हमारा परचेज लेजर जिसमें हमने बना रखा है Import of goods, क्योंकि हम इंपोर्ट ही कर रहे हैं गुड्स का। तो ये लेजर भी मैंने ऑल्टर में ओपन करके आपको दिखा दिया। Import of goods हमारा परचेज है, तो आपको परचेज के अंडर रखना है। यहाँ आप GST एप्लीकेबल करके चेक कर सकते हैं कि हमने क्या डिफाइन किया है इसके ऊपर। तो हमारा नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन आपको not applicable रखना है, नीचे आना है टैक्सेबल रखना है, ठीक है। और टाइप ऑफ जो टैक्स है वो आपको रेट लगाना है जिस रेट में आप परचेज कर रहे हैं, जो ये बैग जो भी आपका स्टॉक आइटम होगा वो, ठीक है। और ये गुड्स है, टाइप ऑफ सप्लाई हमारा गुड्स है, तो मैंने गुड्स यहाँ पे मेंशन करके चला है। इसके बाद आपको आना है नीचे नेम ऑफ आइटम फील्ड में, और नेम ऑफ आइटम फील्ड में वो प्रोडक्ट उठाना है या वो सामान गुड्स लेने हैं जिनका आप इंपोर्ट कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ से उठाया लेदर बैग्स, एक एग्जांपल के तौर पे ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने लिया क्वांटिटी वन, वन एनओएस और रेट मैंने डाल दिया इसका हंड्रेड रुपीज। तो ये मैंने सेट कर लिया फॉर एन एग्जाम्पल। तो सौ रुपए का हमारा जो है वैल्यू बन गई हमारे जो प्रोडक्ट हम परचेज करके ला रहे हैं। थोड़ा सा नीचे और अगर कोई स्टॉक आइटम है जो आप परचेज करें, इंपोर्ट करें, तो वो लेदर बैग्स के ठीक नीचे आपको फिल करना है। उसके बाद आपको आना, आना है नेक्स्ट, और सबसे पहले लगानी है आपको Custom duty. जो हमारा एसेसेबल वैल्यू है हंड्रेड रुपीज, जो हमारे लेदर बैग्स का कॉस्ट बना है यहाँ पे रेट, तो उसके ऊपर आपको लगाना है Custom duty जो कि उसकी वैल्यू में ऐड होगा जाकर। तो फॉर एन एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि टेन परसेंट हमारा Custom duty लग रहा है हमारी वैल्यू एसेसेबल वैल्यू पर, तो ये हमारा टोटल हो गया इसका दस रुपए इसका Custom duty इसके ऊपर। तो यहाँ आपको आना है और अब लगाना है इंटीग्रेटेड टैक्स। तो मैंने यहाँ से उठाया IGST, क्योंकि आप इंपोर्ट कर रहे हैं तो IGST जो है एप्लीकेबल होगा। उन्नीस रुपए अस्सी पैसे जो है लगा है। अब ये कैसे लगा है हम इसको क्रॉस चेक करते हैं रिलेटेड रिपोर्ट ऑप्शन में जाकर।
तो मैंने क्या किया, रिलेटेड रिपोर्ट की विंडो जो है ओपन करी, कंट्रोल ओ उसका शॉर्टकट है। यहाँ से आपको लेना है GST टैक्स एनालिसिस, ओपन करना है और आपको प्रेस करना है डिटेल व्यू के लिए ऑल्ट प्लस एफ वन। तो ऑल्ट एफ वन से ये रिपोर्ट डिटेल में ओपन हो चुकी है। यहाँ इसको समझ लेते हैं हम। इंपोर्ट टैक्सेबल जो है हमारा वो एक सौ दस रुपए का बना है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो बेसिक Custom duty, जो Custom duty हमने यहाँ पर कैलकुलेट करी है, वो Custom duty हमारे एसेसिबल वैल्यू, जो बेस वैल्यू थी इंपोर्ट की, उसमें ऐड हो गई है जाकर। Then उसके ऊपर लगेगा एटीन परसेंट GST. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इन्होंने टोटल जो टैक्सेबल वैल्यू निकाली है वो एक सौ दस निकाली है और ये जो बेसिक, अ, ड्यूटी है इसका Custom duty है वो दस रुपए है। तो दस रुपए के ऊपर भी अठारह परसेंट अगर आप देखें तो वो भी कैलकुलेट करके इन्होंने दिखाया है। एंड then अगर अलग से लेदर बैग्स का देखें तो सौ रुपए का लेदर बैग की जो प्राइस था वो एटीन परसेंट उसके ऊपर टैक्स जो है बनके आया है। तो टोटल जो टैक्सेबल वैल्यू है वो नीचे आपको दी गई है उन्नीस रुपया अस्सी पैसे। अगर आप कैलकुलेट करके देखेंगे तो आपको यही वैल्यू जो है नजर आएगी। Then यहाँ से बाहर आना है इस रिपोर्ट को चेक करने के बाद, और आपको नीचे जाकर यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है प्रोवाइड GST डिटेल, इसको येस करना है। बिल ऑफ एंट्री जो कि हमारा जो जब हम इंपोर्ट करते हैं तो हमें हमारे पास एक बिल ऑफ एंट्री होता है जिसमें हमारे Import of Goods की सारी डिटेल मेंशन होती है कि सामान कहाँ से आया है, सप्लायर कौन है, ठीक है, इंपोर्टर कौन है, कहाँ शिप हो रहा है, किसी जो भी डिटेल्स हमारी होती हैं Import of Goods में वो सभी चीजें बिल ऑफ एंट्री के अंदर ही मेंशन होता है। तो एक रैंडम मैं बिल ऑफ एंट्री नंबर मैं यहाँ से डाल के चल रही हूँ और डेट ऑफ ट्रांजेक्शन मैं यहाँ पे डाल के चल रही हूँ। तो वो मैंने पोर्ट अभी अवेलेबल नहीं है तो मैंने पोर्ट नंबर जो है, जो है यहाँ पे not applicable कर दिया। इसको आप रिकॉर्ड करने जाएंगे, एक रेफरेंस नंबर आएगा, वो रेफरेंस नंबर आपको डालना है। टोटल हमारी बिलिंग अमाउंट जो है आपका आ जाएगा जो कैलकुलेट होकर आया एक सौ उनतीस रुपए अस्सी पैसे। Taxable value, custom duty and GST के साथ ये कैलकुलेट होकर आया है। तो एक बार हम इसको एक्सेप्ट करने से पहले इसका इनवॉइस भी ओपन करके देख लेते हैं, जो इसका प्रिंटिंग है कि ये प्रिंटिंग में कैसा प्रिंट करके दे रहा है हमें। तो मैंने कंट्रोल पी प्रेस करा और यहाँ से मैंने प्रीव्यू बटन पे क्लिक करा। तो जो प्रीव्यू करेंगे आप तो आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो इनवॉइस है, ऑल्ट जेड करके मैं जूम कर देती हूँ तो यहाँ पे सारी डिटेल जो है यहाँ पे शो होके आ रही हैं, कंपनी की भी डिटेल और जो आपने यहाँ पर इंपोर्ट किया है उसकी भी डिटेल आपको यहाँ नजर आ रही है। तो लेदर बैग्स वन पीस हंड्रेड रुपीज, जिसके ऊपर Custom duty टेन परसेंट लगा दस रुपए, जिसपे IGST लगा उन्नीस रुपए अस्सी पैसे। तो टोटल हमारे जो बिलिंग अमाउंट है एक सौ उनतीस रुपए अस्सी पैसे कैलकुलेट हुआ है। तो इस तरीके से आप Import of Goods का इजी जो इनवॉइस है आप रेडी कर सकते हैं।
अब हम एक बार अपना GST report open करके देखते हैं और चेक करते हैं हमारा Import of Goods का इनवॉइस अवेलेबल हुआ है। तो गेटवे ऑफ टैली के अंदर आपको आना है, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स ओपन करेंगे। डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर आपको स्टेशनरी रिपोर्ट्स मिलेंगी, यहाँ नीचे इसको ओपन करना है, GST रिपोर्ट्स को ओपन करना है और बी टू जो हमारा gstr2 है उसको ओपन करना है, क्योंकि ये परचेज था हमारा। अभी जो डेट है वो 1 अगस्त से 31 अगस्त का ये जो रिपोर्ट दिखा रहा है। तो हमें यहाँ पे ऑल्ट एफ टू प्रेस करना है। मैंने इनवॉइस 1 सितंबर का बनाया था, तो मैं 1 सितंबर से 1 अक्टूबर तक का रिकॉर्ड ओपन कर ले कर लेती हूँ। तो यहाँ पर आपको दिखा देगा कि ये जो इनवॉइस है हमारा Import of Goods में आ रहा है टेबल 5 में। ऑल्ट एफ वन प्रेस करेंगे अगर आप यहाँ पर तो डिटेल में चेक करते हो, क्योंकि जो हमारा यहाँ पर इम्पोर्ट हो रहा है वो Import of Goods और सर्विसेज दोनों का यहाँ पे डिस्प्ले किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं Import of Goods की कैटेगरी में ये gstr2 के अंदर आपको दिखाया गया है, क्योंकि जो GSTR-1 होती है वो हमारी आउटवर्ड सप्लाई होता है, gstr2 के अंदर हमारी इनवर्ड सप्लाई आती है, GSTR-3 के अंदर हमारी कंबाइंड जो इंफॉर्मेशन होती है वो निकल कर आती है यहाँ पर। तो वो आप देख सकते हैं जो हमारी कंबाइंड सेल और परचेज का होता है, जिसमें आपको ये भी दिखा देगा कि आईटीसी एलिजिबिलिटी हमारा कितना है, तो वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो चेक करना चाहें तो आप चेक कर सकते हैं इसके अंदर कि आईटीसी एलिजिबिलिटी अभी फिलहाल दिखा रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आईटीसी एलिजिबिलिटी वही उन्नीस पैसे जो कि हमारा इनवॉइस पे परचेज ऑफ गुड्स यानी इंपोर्ट पर GST लगा था, वो हमारा आईटीसी यानी यहाँ पर हमारा इनपुट टैक्स क्रेडिट के नाम से अवेलेबल हुआ है। तो वो आप जाकर चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं ये हमारा यहाँ पर शो कर रहा है।
तो होप आपको ये ट्रांजैक्शन समझ आई हो। अगर ये video आपको अच्छा लगता है तो इस video को लाइक जरूर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस video को शेयर जरूर करें। Thanks for watching this video.